नमस्कार, कक्षा 10 विज्ञान पार्ट 9 प्रकास पार्ट 2 में आपका स्वागत है, आज के बिंदू है गोल ये दर्पन, गोल ये दर्पन की परिवासा, उसके प्रकार, उसके उप्योग और गोल ये दर्पन से संबंदित सब्दावली के बारे में हम पढ़ेंगे और साथ ह प्रावर्तन के नियम क्या होते हैं, तो चलिए, सुरू करते हैं, आज का विसे, पर उससे पहले, फिर से वही बात, पूरा देखें, स्किपने करें, और जो नए हैं, वो चैनल को लाइक, सेर, सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दवाना नह भूलें, ताकि नया वीडियो जब भी बने, वो आपको सबसे पहले प्राप्त हो, तो चलिए, सुरू करते हैं, गोल्य दर्पन, जैसे अगी आपको पता है, पहला पॉइंट अपना, गोल्य दर्पन, देखें, वे दर्पन, कुछ दर्पन, जिनमें हम अपना चैरा देखते हैं, वो सम्तल दर वे दर्पन कहलाते हैं, इसके लावा वे दर्पन, जिनका परावर्तक प्रष्ट, गोल हो, या वक्रित हो, या वक्र हो, टेड़ा हो, अंदर की और दसा हो, या बाहर की और उब्रावा हो, उन्हें हम गोल ये दर्पन कहते हैं, जैसे, तो सबसे पहले परिभासा, वेदरपन जिनका परावर्तक प्रश्ठ वक्रित हो या गोल ये हो गोल ये दरपन कहलाते हैं इसे पहले हमने बात की थी प्रावर्तक यानि कि प्रावर्तक वह सतह होती है एक तो होती है सीधी समतल जिस पर कोई भी कीरण या कोई भी रेखा खंड या कोई भी कीरण जो है पुंज है प्रकास कीरण है वो आती है है तो जो प्रकास की किर्ण आती है वो सिधी नहीं होकर भिन-भिन दिसाओं में गमन करती है अलग-अलग दिसाओं में गमन करती हुई दिखाई देती है इस बार हम बात कर रहे हैं गोल ये की अर्थार्त ये जो दरपन का जो प्रश्ट है वो या तो कुछ उबरावा होगा या अंदर की और दसा हुआ हो सकता है इसे हम कहते हैं वकृत या टेड़ा हुआ या गोलिय मैंने जो से तरबनाए हैं ये इसी के परकारों में आते हैं यानि की परिभासा के बाад हम बात करते हैं परकार की पर उसे पहले परिभासा यानि कि वे दरपन जिनका जो प्रष्ट है वो वक्रित हो यानि कि टेड़ा हो या गोल हो उन्हें हम गोल ये दरपन कहते हैं दो प्रकार के होते हैं पहला आउतल और दूसरा उतल दरपन आउतल दरपन और उतल दरपन देखें उतल आउतल कहते किसे हैं उसके बारे में आउतल दरपन जो होता है चले ये दोनों ही आई की आकरती से हम दरशा सकते हैं ताकि समझने में आपको दिक्कत नहीं हो अवतल दर्पन जो अंदर की और दसा हुआ हो और उसके जो किनारे हैं बाहर वाले वो फेले वे रहते हैं जबकि बीच वाला जो केंदर वाला भाग है वो अंदर की और दसा रहता है उसे अवतल दर्पन कहते हैं जबकि उतल दर्पन किनारे जो होते हैं वो सिकुडे वे होते हैं, कम फेले वे रहते हैं, और जब कि केंदर वाला भाग जो होता है, वो उबरावा यानि कि फेलावा रहता है, अवतल दरपन और उतल दरपन, अर्थार्थ अवतल दरपन का जो आंतरिक भाग है, वक्रित भाग है या परावर्तक प्रश्ट है, वो अंदर की और दसा रहता है यानि कि अंदर की और दसा रहता है तो इसका मतलब इसके बाहर की और रज़त पॉलिस की भी होती है अर्थार्थ जहां से कि रज़त पॉलिस इसलिए की जाती है ताकि प्रकास की कीरण आरपार नहीं चली जाए अर्थार्थ जो सीसे में हम अपना चेरा देखते हैं तो उसके पिछे भी एक पोलिस की वी होती है ताकि हमारा चेरा हम साफ देख सकें उसके आरपार नहीं चला जाए जैसे खिड़की वाले कांच नहीं हो जैसे खिड़की वाले कांच होते हैं उनके पिछे कुछ नहीं लगा रहता है इसका मतलब आरपार दे प्रावर्तक भाग होता है और बाहर की और इस पर पॉलिस की जाती है जबकि उत्तल में इसका ठीक विप्रीत होता है यानि कि उब्रा हुआ भाग होता है वो प्रावर्तक प्रश्ट कहलाता है और अंदर वाले भाग की और इस पर पॉलिस की जाती है तो कोई भी प्रकास की किरन होगी अवतल पर अंदर की ओर टकराएगी जबकि उतल पर बाहर की ओर यानि उब्रेवे बाहर की ओर टकराएगी तो ये दो प्रकार हैं अवतल अंदर से दसा हुआ जबकि उतल बाहर से उब्रा हुआ ज्यादा यदि नहीं कन्फ्यूज होते हो या ज्यादा कन्फ्यूज होते हो या समझ में नहीं आता हो तो एक उधारन गर के रूप में हम ले सकते हैं चम्मच होगी गर में यानि चम्मच को हमने देखा होगा चम्मच के दोनों भाग होते हैं जिस साइड से हम खाना खाते हैं चम्मच से, वो भाग उसका अउतल भाग कहलाता है, यानि कि अंदर धसावा भाग कहलाता है, और ठीक दूसरा भाग, उल्टा भाग चम्मच का, जो उबरावा होता है, वो उतल दर्पन की तरह होता है, तो ये था, गोल्य दर्पन किसे कहते हैं, और उसके दो परकार, उतल और उतल, इतल अंदर की और धसावा परावरतक प्रष्ट, जब बाहर की और उब्रावा रहता है, अब बात करते हैं, गोल्य दर्पन के मुख्य कुछ सब्धावली की, यानि इनसे जुढ़े वेकुस Related जो टैम्स हैं यानि की Point हैं, कौन-kौन से बिन्दू को हम क्या कहते हैं उनके बारे में चितर से. alı करें. चले बात करते हैं मुख्य समन्ध सब्धावलियों की. सबसे पहले बात करते हैं दरपन का दुरूए किसे कहते हैं उसके बारे में इसी प्रकार में इसी क्रम में मुख्य अक्ष, वक्रता केंदर, वक्रता तरीजिया मुख्य फोकस और फोकस दूरी और दौर्ण किसे कहते हैं उसके बारे में साथ में हम चित्र की साहिता से समझेंगे कि यह होते कहा हैं तो उसके लिए चित्र बना लेते हैं दोनों प्रष्टों के यानि कि दोनों गोल ये दरपन के मान लिजे ये बाहर की और लेपित है या बाहर की और पोलिस की गई है इसका मतलब ये हो गया आपका आउतल इसमें अंदर की और पॉलिस की गई है तो ये हो जाएगा आपका उत्तल दरपण। कान से कम यह तो आपको सुन्गाया होगा। कि उत्तल और उत्तल कहते किसे हैं। अंदर की और दसावा उत्तल और उब्रवा उत्तल। चले। साथ पहले बात करते हैं दरपण का ध्रुवा किसे कहते हैं उसके बारे में। कोई भी दरपण हो चाए उत्तल हो उत्तल हो उसका प्रावर्तक प्रष्ट जो होता है। यानि कि जहां से कोई भी किरण आप्तित यानि कि आतिवी होती है और परावर्तन के बाद चली जाती है परावर्तित हो जाती है तो वो प्रष्ट उसका प्रावर्तक प्रष्ट जो होता है उसका जो केंद्र होता है यानि इसका देखो ये प्रष्ट जो है इसका केंद्र या दरपन का दुरुवे जैसे इस परावर्तक प्रष्ट का सेंटर मान लेजी यहां होगे यह पी जिसे पी से दरसाते हैं इसे तो यह हो गया आपका दरपन का दुरुवे यानि किसी भी परावर्तक प्रष्ट का केंद्र उस दरपन का दुरुवे कहलाता है दूसरा है मुख्य मुख्य अक्ष किसे कहते हैं क्योंकि ये कालपनिक रेखा है जिसे हम imagine कर सकते हैं होती नहीं दुरूवे और वक्रता केंद्र जैसे की ये वक्र है इसका केंद्र जैसे हम C से दरसाते हैं वक्रता केंद्र को दुरूवे और वक्रता केंद्र को मिलाने वाली रेखा इन दोनों को दुरू है यानि P और C को मिलाने वाली कालपनिक रेखा को जो कि आगे तक चली जाती है क्योंकि टक्राने के बाद में परावर्तित कीरण जो होती है वो कहीं पर भी मिल सकती है इसलिए इसे मुख्यक्ष कहते हैं और ये कालपनिक होती है उसके बाद है वक्रता केंद्र यानि की कोई भी परावर्तक प्रष्ठ जो होता है जिस गोले का भाग होता है चाए वो अउतल हो चाए उतल हो उस गोले का केंद्र वक्रता केंद्र कहलाता है अवतल है तो अवतल का वकरता के अंदर, उतल है तो उतल का वकरता के अंदर, इसी क्रम में वकरता तरिज्या, परावर्तक प्रष्ट के गोले की तरिज्या, अर्थार्थ जिस दर्पन या जो दर्पन जिस गोले का बना हुआ है, अवतल का या उतल का, किसी का भी, उसका पर जिसे हम वक्रतात्रिज्या कहते हैं, जिसे आर से दरसाते हैं, ये हो गया आपका आर, उसके बाद में हैं, ये प्रावर्तक प्रष्ट है बाहर का, ये मुख्य अक्स हो जाएगी आपकी, ये जो लाइन है, ये रेखा है, कालपनिक रेखा है, उसे हम कहते हैं, मुख्य अक्स उसके बाद में मुख्या फोक्स किसे कहते हैं जब कोई भी प्रकास की कीरण या प्रकास पुंज आता हुआ होता है जिसे हम आपतित कहते हैं तो आपतित प्रकास कीरण या आपतित प्रकास पुंज परावर्तन के बाद परावर्तित होकर जिस तरह प्रष्ट से टकराती है तो परावर्तित हो जाती है और परावर्तित होकर वह मुख्य अक्ष के जिस बिंदू पर मिलती हुई दिखाई देती है उस बिंदू को उस दरपन का मुख्य फोकस कहते हैं जिसे capital F से दरसाते हैं अर्थार्थ परिबासा है आपतित कीरण परावर्तित होने के बाद मुख्य अक्ष के जिस बिंदू पर मिलती हुई दिखाई देती है या मिलती है उस बिंदू को दरपन का मुख्य फोकस कहते हैं जिसे capital F से दरसाते हैं इस मुख्यक्स पर प्रावर्तित होने के बाद में बिंदू जो होते हैं जहां जो बिंदू मिलता है उस बिंदू को ही उसका फोकस बिंदू कहते हैं वो क्या फोकस कहते हैं अंतर होता है अउतल में वास्तों में प्रावर्तित किरन जो है वो F पर आती है या दिखती है मिलत किसे कहते हैं उसके बारे में तो P यानि कि आपका दरपन का धुरुए और F जो मुख्या फोकस है उन दोनों को मिलाने वाली दूरी या उन दोनों की बीज की दूरी दरपन के धुरुए और दरपन के फोकस दूरी या फोकस बिंदू को मिलाने वाली या उनके बीज की दूर को फोकस दूरी कहते हैं जिसे स्मोल एफ से दरसाते हैं इसी में एक क्वेस्टन बनता है कि फोकस दूरी और वकरता तरिज्या में क्या संबंद होता है वक्रता तरिज्या और फोकस दूरी में आपस में संबंद होता है वो होता है F बराबर R बटा दो यानि की वक्रता तरिज्या फोकस दूरी की दुगनी होती है या फोकस दूरी वक्रता तरिज्या की आधी होती है तो ये वक्रता तरिज्य द्वारक द्वारक यानि की व्यास जिस गोले से प्रावर्तक प्रष्ट बना है या दर्पन बना है उस दर्पन का प्रावर्तक प्रष्ट की वरताकार जो सीमा है ये ये जो वरताकार सीमा है उसका व्यास ही उस दर्पन का द्वारक कहलाता है तो ये थी दर्पन से समंधित स सब दावलिया, दरपन का धुरुवे, मुख्य अक्ष, वक्रता केंद्र, वक्रता त्रिज्या, मुख्य फोकस, फोकस दुरी और द्वारक, नोट करना है, साथ में समझना है, बीना देखे, बनाने एकोसिस करना है, जितर से समझने एकोसिस करें, नहीं आएं तो पूछ सकते हैं, अब बात करते हैं, दरपन के उप्योग की, कि दरपन का हम उप्योग कहां कहां करते हैं, उसके बारे में, नोट करें, तो सबसे पहले बात करते हैं, अवतल दरपन की, अवतल दरपन का उप्योग सामानियत है, टोर्च में, सर्च लाइट में, या अगरदीप जो होते हैं वह नो के उन मे किया जाता है तो सबसे पहला क 넣고 का यह है औतल दरपन उसका उपयोग यानि अवतल दरपन का उपयोग हेड़लाइट में या टोर्च या शर्च लाइट में इतेदी में किया जाता है सेविंग दरपन के रूप में भी बड़ा परतिविम देखने के लिए अवतल दरपन का प्रियोग किया जाता है सेविंग दरपन यानि की हैंडलों या उनके सेलोन में जब जाते हैं बाल के लिए सेविंग के लिए तो उसके रूप में, सेविंग दरपन के रूप में भी अवतल दरपन का उप्योग किया जाता है इसके अलावा दानतों के डोक्टर दोरा अवतल दरपनों का उप्योग दानतों में जो कोई कुछ चीज फस जाती है या कीडा फगरे लग जाता है तो उनको बड़ा प्रतिविम्भ देखने के लिए भी अवतलदर्पन का प्रयोग करते हैं इसके अलावा सेटिलाइट डिस एंटिना में अवतलदर्पन का प्रयोग किया जाता है और अवतलदर्पन से कोई दूरिस्थिर्विम्भ है उसको focus पर केंदृत करने के लिए भी अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है हो सकता है कि आपको note करने में दिक्कत हो इसलिए ध्यान से सुनें उसके बाद में note करें उतल दर्पण के उप्योग, उतल दर्पणों का उप्योग वहनों के जो side के जो wings हैं यानि side के जो दरपन है और जो पिछे का जो दरपन है उसके वाले दरश्य को देखने के लिए side वाले जो दरपन है यानि कि इसी से हैं mirror है उनमें किया जाता है जैसे bike के जो side वाले दो wings होते हैं यानि कि दो जो दरपन होते हैं उनमें उतल दरपन का प्रयोग किया जाता है चाहि कोई वहान और साइड वाला तो जासे कार हो तो उसके दोनों तरफ जोसी से लगे ओते हैं बाहर की तरफ उन है उन में इतल दरबन का प्रयोग किया जाता है वरतमान में ATM मसीन जो होती है उसके पास रिक्षागी दर्ष्टी से भी उतल दर्पन लगाया जा सकता है जिसके कारण से जो ग्रहक जो काम करें ATM के लिए आता है उसका जो पिन कोड या पास कोड है वो पिछे वाले जो खड़े व्यक्ति है उसको साफ नहीं दिख सकें इसलिए ATM में भी उतल दर्पन का प्रियोग किया जाता है ATM के मशिनों में भी किया जाता है तो यह थे दर्पनों के उप्योग के बारे में अब बात करते हैं पार्षव परावर्तन के बारे में पार्षव परावर्तन किसे कहते हैं उसके बारे में तो ध्यान से सुने कोई भी दरपन हो नौर्मली जब हम किसी दरपन में किसी वस्तु को देखते हैं या खुद को देखते हैं तो हमारा दाया भाग जोता है वो बाया दिखाई देता है और बाया भाग जोता है वो दाया दिखाई देता है इसे ही पार्ष्व परावर्तन कहते हैं जहां से सुनें किसी दर्पन में हमारा या किसी वस्तु का पार्ष्व भाग अर्थार्थ देखने पर उसका बाया भाग दाया दिखाई देता है और दाया भाग बाया दिखाई देता है इसे पार्षव परावर्तन कहते हैं ये था हमारा आज का भी से गोल ये दरपन किसे कहते हैं कितने प्रकार का होता है और उनसे समधिस सब्दावलियां और साथ में दरपनों के उप्योग और पार्षव परावर्तन के बारे में उमीद है समझ में आया होगा मिलते हैं इसी के यानि पार्ठ नो के तीसरे भाग में जल्द ही आज के लिए इतना ही धन्यवाद